आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनिराज की।
Shri Aaditya Sagar ji महाराज की जय।
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीतिकार सिखाते हैं कि हमें सरल काम की ओर नहीं जाना चाहिए, हमें जाना चाहिए कठिन काम की ओर। जो चीज़ें सरल होती हैं वो ज़्यादा ऊंचाइयाँ नहीं देती, जो चीज़ें कठिन होती हैं वो बड़ी ऊंचाइयाँ देती हैं और लंबे समय तक के लिए ऊंचाइयाँ देती हैं। लेकिन आज का जो ज़माना है वो शॉर्टकट का ज़माना है। जितना शॉर्ट में हो सके उतना शॉर्ट में चीज़ें मिल जाएं। एक घंटे का प्रवचन कोई नहीं सुनना चाहता, पंद्रह मिनट का प्रवचन भी कोई नहीं सुनना चाहता। शॉर्टकट में चीज़ें मिल जाएं, बस हम उंगली स्क्रॉल करें, थर्टी सेकेंड्स में हमको सारे प्रवचन सुनने मिल जाएं। बिजनेस भी करना हो तो शॉर्टकट, पाँच हज़ार रुपये से चालू करूं और तीन दिन में दस करोड़ रुपए का स्वामी बन जाऊं। ये पंचम काल के लोग हैं, इनको अब चीज़ें आसानी से चाहिए और बड़ी चीज़ें चाहिए, मिलेंगी नहीं। चीज़ें आसानी से, बड़ी चीज़ें कभी नहीं मिलेंगी। एक आम के बहुत बड़े पेड़ को देखना, जो आम का बहुत बड़ा पेड़ लगा हो उसको देखना, उसमें रिकेप करना, पीछे से देखना चालू करना, जब वो बीज बनकर के अंदर जा रहा था, छोटा सा कोपल आया था, फिर और बड़ा वृक्ष हुआ, धीरे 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 उसकी वो डंडी मजबूत हुई और कई साल बाद वो एक अच्छा मजबूत आम का वृक्ष बना, जो फल भी दे रहा था और छाया भी। लेकिन अब पंचम काल के लोग हैं, उनको हर चीज़ की जल्दी है। सोचते हैं कि हाथ में ये मिट्टी रखें, उसमें बीज डालें, पानी डालें और धूप में खड़े हो जाएं, बहुत बड़ा आम का पेड़ हो जाए और शाम तक फल खा लें। तो चीज़ें अगर आसानी से चाहते हो आप तो बहुत छोटी चीज़ें मिलेंगी, बड़ी चीज़ों के लिए बड़ी मेहनत करना पड़ेगा, बड़ी चीज़ों के लिए बड़ा समर्पण भी रखना पड़ेगा, ऐसी चीज़ें नहीं मिलेंगी। आज की नीति कह रही है कि जो लोग चीज़ों को आसानी से हासिल करना चाहते हैं वो एक बात भूल जाते हैं कि जो चीज़ें आसानी से मिलती हैं वो हमेशा तक नहीं रहती, और जो हमेशा तक रहती हैं वो आसानी से नहीं मिलती। इतनी सी बात है और बहुत बड़ा जो आपका जीवन है, इन दोनों में एक मैचअप हो जाएगा, शांति का, आनंद का एक झरना बह जाएगा अगर इतनी सी बात समझ में आ गई तो। छोटे से अपने बच्चे को आप ये समझा के रखते हो कि बेटा तुझे कलेक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, वही चार पांच फील्ड हैं आपने फिक्स कर लिया। अब सी ए सी एस और जुड़ गया, तुझे सी ए बनना है, ठीक है।
सोचिए जरा आप कि आप अपने बच्चे को कितने छोटे दायरे पर, आप अपने बच्चे को कितने छोटे से दायरे पर स्थापित कर रहे हैं। उसका विराट व्यक्तित्व आसानी से मिलने वाली चीज़ों के प्रति आपका आकर्षण उस पर जो थोपा जा रहा है, उसके व्यक्तित्व को बहुत छोटा कर देता है। लेट हिम चूज उसको चूज़ करने तो उसको कहाँ जाना है? उसको सोचने तो उसको कहाँ जाना है? उसको शुरू से बोल के रखो, बेटा, जो चीज़ आसानी से मिलेगी, वो हमेशा तक नहीं रहेगी। जो चीज़ हमेशा तक रहेगी, वो आसानी से नहीं मिलेगी। तुमको चीज़ें लंबे समय तक के लिए चाहिए तो कठिन की ओर जाओ। खिचड़ी खाई होगी आप लोगों ने, या दलिया खाया होगा आप लोगों ने कभी। तुरंत बन जाता है। पंद्रह मिनट में खिचड़ी रेडी। पंद्रह मिनट में खिचड़ी रेडी और आधा घंटे में पच जाएगी। लेकिन वहीं आप बाटी पर आओ, पंद्रह मिनट में बाटी नहीं बनती, पंद्रह मिनट में रबड़ी नहीं बनती। उस रबड़ी को, उस छेने को बनने में बहुत टाइम लगता है, उसको पचने में भी उतने टाइम लगता है। अगर लंबी मेहनत करोगे तो बहुत लंबे समय तक आपकी जीत की गूंज रहेगी। शॉर्टकट की ओर ना जाएँ। आज का ज़माना चल रहा है कि कोई दो पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाए किसी को स्टॉक मार्केट में। अरे भैया वो तो क्या सपने देखता है। पाँच हज़ार का आज का प्रॉफिट हुआ, उसने सपना देख लिया, मैं तो बीएमडब्ल्यू एक ले ली है और बढ़िया करोड़पति की लड़की शादी कर ली है। वो जो तेरह माले की बिल्डिंग उसके टॉप फ्लोर में अपन रहते हैं, वहाँ के नीचे तो नौकर रहते हैं, नीचे सौ डेढ़ सौ कार पार्किंग अपनी है। इतने बड़े सपने देख रहे हो तो उतनी बड़ी मेहनत भी चाहिए, आसानी से ये सब चीज़ें नहीं मिलेंगी। कुछ चीज़ें छोटे पुरुषार्थ से मिलती हैं, लेकिन कुछ समय तक के लिए मिलती हैं। कुछ चीज़ें बड़े पुरुषार्थ से मिलती हैं और बड़े पुरुषार्थ के साथ बड़ा भाग्य, ये दोनों चीज़ें भी आवश्यक हैं। मैं आपको एक बात बताता हूँ, सुपारी का पेड़ और नारियल का पेड़, इनको बच्चे जैसा पालना पड़ता है, इंसान के बच्चों जैसा पालना पड़ता है, क्योंकि छोटे रहते हैं, इनमें धूप लगी तो ख़राब हो जाएँगे, छोटे हिस्से में कीड़े लग जाएँगे तो ख़राब हो जाएँगे। तो किसान बच्चे जैसा पालता है। शुरू के चार पाँच साल नारियल के पेड़ को और सुपारी के पेड़ को बड़ी मेहनत से बड़ा करता है। फिर इसके बाद बड़ा होने के बाद बिना मेहनत के वो हर साल पैसा देता है। एक नारियल का पेड़ दस हज़ार रुपये हर साल देता है। एक नारियल का पेड़ चार सौ नारियल कम से कम उसमें आते हैं।
कम से कम 400 नारियल तो मिनिमम आते हैं, मिनिमम। पाँच से दस हज़ार रुपये एक नारियल का पेड़ आपको देता है और अगर दस बीस एकड़ में किसी ने लगाए हैं तो उसकी तो पीढ़ियाँ तड़ जाती हैं। सुपारी का पेड़ पचास साल तक चलता है, दो तीन साल का नहीं होता, लेकिन उसको वहाँ तक पहुँचाने में बहुत मेहनत लगती है। अब आप बिजनेस करें, स्टडीज़ करें, परिवार में संबंध बना के रखें, मेरी इस बात को समझें। अगर आप बड़ी बड़ी बातें करते हैं तो बड़ी बड़ी मेहनत भी करें। आसानी से चीज़ें नहीं मिलेंगी, चीज़ें कठिनाई से मिलेंगी। बड़ी चीज़ें, सामान्य चीज़ें तो बहुत सारी होती है जो आसानी से मिल जाती हैं। आप रोज़ उठते हो, रोज़ किसी न किसी नए काम की ओर जाते हो, चीज़ों को आसानी से खो ना खोजें, अपने आप में एक चेंज लाएं। आज से चीज़ों को आसानी से प्राप्त करने का भाव मत लाएं, ना करें, कठिन चीज़ों की ओर जाएं। आप जब कठिन चीज़ों की ओर जाते हैं तब मेहनत अधिक लगती है। आप देखो, बचपन में जब स्कूल में पढ़ाया जाता था अ आ इ ई उ ऊ, ये छोटे छोटे अक्षर पढ़ाए जाते थे। फिर अमल, विमल, कमल, घर, चल, कल, छोटे छोटे सरल शब्द पढ़ाए जाते थे। अगर छोटे छोटे सरल शब्द ही पढ़ के अगर व्यक्ति जीवन जी ले, फिर आगे वो न अच्छे से पढ़ पाएगा, ना किसी को पढ़ा पाएगा, ना बता पाएगा। फिर उसको कठिन शब्द पढ़ाए जाते हैं, संघर्ष, समर्थ, धैर्य, ये कठिन कठिन शब्द पढ़ाए जाते हैं। फिर जब वो कठिन शब्द पढ़ता है तब उसको समझ में आता है कि सरल की दुनिया बहुत छोटी है, कठिन की दुनिया बहुत बड़ी है। और सरल की दुनिया नहीं, हमें कठिन की दुनिया आवश्यक है। हमें कठिन की दुनिया की ओर जाना चाहिए। मैं आपको अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस बताता हूँ। जिन लोगों ने सरल काम किए हैं उनके पास पैसा और नाम बहुत कम समय तक के लिए टिका है। जिन लोगों ने कठिन काम किए हैं उनके जाने के बाद भी उनका नाम और उनका पैसा बोलता है, बोलता है। एक व्यक्ति ने कुआं खोदा और 10-12 फीट में पानी आ गया। उसने कहा बहुत तो 10-12 फीट में तो पानी आ गया, कौन परेशान हो? समझाया लोगों ने उसको, नहीं नहीं भाई 10-12 फीट बहुत है, पानी तो आ गया ना, पानी चाहिए ना अपने को, तो क्या चाहिए। ध्यान से सुनना, गर्मी का मौसम आया, उसका कुआं तो पानी की टंकी हो गया। बस वो जो पानी रोज आए वो रोज नीचे उतरे और भरे, ये सिस्टम हो गया। फिर उसको समझ में आया चीज़ें आसानी से मिल जाती तो आसानी से चली जाती हैं। उसने उस कुएं को सौ फुट गहरा किया, दुगना तिगुना चौड़ा किया और फिर उसमें उसने पानी का झिर खोज करके पानी भरना प्रारंभ किया। पूरे गांव के लोग उसके कुएं से पानी भर लेते थे, फिर भी पानी खत्म नहीं होता।
क्योंकि वो बड़ी चीज़ बड़ी संघर्ष से मिली थी। आप लोग किस ओर भागते हो जरा सोचना। आप लोग किस ओर भागते हो, सरल की ओर कि कठिन की ओर? जो इजी बिजनेस हो बता दीजिए, जो two minutes ready to eat, जो इजी हो उस ओर चले जाते हो। माँ के हाथ की वो दाल सब्जी पसंद नहीं आती, होटल का उनको पनीर तड़का तड़का खाना है, ठीक है भैया आप खा लो। आप शॉर्टकट में गए हो, आपकी लाइफ शॉर्टकट रहेगी, कम रहेगी, अधिक नहीं रहेगी। चीज़ों को जल्दी हासिल करने की अपेक्षा चीज़ों को बड़े रूप से हासिल करने का पुरुषार्थ प्रारंभ करें। जल्दी जल्दी करेंगे तो बहुत कुछ छूट जाएगा। आप कभी पचमढ़ी जाए या किसी और हिल स्टेशन जाए, कश्मीर जाए, दो दिन में आपको पूरा कश्मीर घूमना है, पंद्रह मिनट में आपको ऐसे मंदिर के दर्शन करना है जो पाँच पच्चीस पचास साल में बना हो, तो आप क्या देख पाएंगे? कोई मंदिर अगर 500 साल में बना के खड़ा हुआ है और आपको पाँच मिनट में उसके दर्शन करना है, आप उसमें क्या देख पाएंगे? क्योंकि आपको चीज़ें आसानी से और जल्दी जल्दी चाहिए ना। चीज़ों की ओर आसानी और जल्दी तक जल्दी जल्दी ना करें, थोड़ा सा वेट एंड वॉच भी करें। कई बार एक मिनट लेट लिया गया निर्णय बहुत बड़ी सफलता दे देता है। टाइमिंग नहीं हुई अगर, और वो एक मिनट जल्दी लेने का निर्णय था, तो बहुत कुछ भी गलत हो जाता है। एक बटन दबाना भूल जाओ तो करोड़ों के फायदे से आप वंचित रह जाते हो, और एक बटन सही समय पर दबा दी तो आप करोड़ों का फायदा कर सकते हो। क्यों ना अपने आप को अपन अब चेंज करें, सरल काम की जगह अपन कठिन काम को चुनें। मेरा आप सबसे एक बात कहनी है, अपने बच्चों को बचपन से ही कठिन काम की प्रेरणा दें कि बेटा तू बाहर पढ़, कोई दिक्कत हो तो मैं तो हूँ, ये तो लाख रुपए महीना खर्च कर, नहीं उसको बोलना हम दस हज़ार रुपये महीना देंगे तुमको, तुमको एक बार खा के जीना है। जब वो चीज़ें उसको कठिनाई से मिलेंगी तब वो कहीं जा कर के चीज़ों की कीमत कर पाएगा। जो चीज़ें सरलता से मिलती है उनकी कीमत भी कोई नहीं करता, कठिनाई से मिलती तो कीमत करता है। एक बच्चा मेरे पास आया, करोड़पति का बेटा, सीए कर रहा, पिताजी ने उसको बेटा कहा सीए करके आ, लेकिन मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं है। अगर आपने अपने बेटे को पहले से पैसा दिखा दिया है तो फिर वो पढ़ाई नहीं कर पाएगा, वो एंजॉय कर पाएगा, पढ़ाई नहीं कर पाएगा।
सीए कर रहा था, उसके पिताजी ने कहा, बेटा मैं तेरे को बारह हज़ार रुपये महीने दे पाऊँगा रहने और खाने के लिए, भले तुझे एक टाइम खाना पड़े, और जो तेरी फीस है तेरी मम्मी भर पाएँगे, मैं नहीं भर पाऊँगा, मेरी इतनी गुंजाइश नहीं, दुकान नहीं चल रही है। करते करते वो सीए का फाउंडेशन निकाला उसने फर्स्ट ईयर में, पहले अटैम्प्ट में उसने सारे एग्जाम्स निकाले और जो मेन एग्ज़ाम था उसका कुछ मार्क्स से रह गया। पिताजी से कहता है, पापा एक और अटेम्प्ट करना है। उसके पिताजी कहते भैया मेरी गुंजाइश नहीं है, तू तो दुकान में बैठ, दस हज़ार रुपये के लड़के की मैं छुट्टी करूँगा, तू ही दुकान पर बैठ, मेरे बस की नहीं। अपनी माँ से कहते हैं, माँ कहती बेटा मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पास भी कुछ नहीं। धीरे धीरे उसको उसने पिताजी को कन्विंस किया, पापा एक मौका और दे दो। उसके पिताजी ने कहा कि दस हज़ार रुपये महीना दूंगा, छः महीने तक दूंगा, बाकी तू एक महीने की व्यवस्था तू देगा। मुझे जब उसने बात बताई तो मेरे को लगा पहले कि यार इतना बड़ा आदमी लेकिन इतना कंजूस कैसे हो सकता है। फिर मुझे समझ में आया कि पिताजी कुछ और चाहते हैं। मैंने कहा बेटा करना तो वैसे ही पड़ेगा, तेरी ज़िंदगी में ही लिखा है। उसने संघर्ष किया, दो हज़ार रुपये महीने की जॉब करी सीए के टाइम पे, ज़्यादा नहीं, मैं आपको तीन साल पुरानी बात बता रहा हूँ। दो हज़ार रुपये महीने की जॉब करी, दस हज़ार मैंने उसके पिताजी ने दिया। बुक्स तो पहले से थी, उसने पढ़ाई करी और पढ़ाई करने के बाद उसने पहले अटैम्प्ट में सीए जो ला उसका सेकंड अटैम्प्ट था उसमें उसने सीए की डिग्री ले ली। जब वो आया घर पर तो उसके पिताजी ने उसको पहले तो एक सोने की चेन गिफ्ट करी, महंगी सी घड़ी गिफ्ट करी, ऑफिस बनवा के रखा था, बेटा तेरे लिए ऑफिस है। और फिर जब उसकी शादी की तो पचास लाख खर्च किए। ऐसा क्यों किया? अगर उसके पिता उसको चीज़ें आसानी से इकट्ठी कराने की आदत डलवा देते, वो सीए नहीं बन पाता, वो सीए नहीं बन पाता। ये बात आप लोगों को अच्छे से गहरे से अंदर से समझना है और अगर आप समझ गए तो अपने बच्चों को भी समझाएं कि उनको बोलें कि चीज़ों को जल्दी और आसानी से हासिल ना करें। लाइफ टी ट्वेंटी नहीं है, लाइफ को टेस्ट मैच जैसा रखें। टी ट्वेंटी खेलने वाले खिलाड़ी बहुत हैं, टेस्ट मैच खेलने वाले खिलाड़ी बहुत कम हैं। नब्बे ओवर धूप में सुबह पाँच बजे से शाम को पाँच बजे तक टिकना है और लगातार पाँच दिन, कठिन काम है। टेस्ट मैच जो खेलते थे खिलाड़ी वो दमदार कहलाते थे, वो लेजेंड्स हुए, लेजेंड्स। आप लाइफ को कहाँ कैसा ले जा रहे हो ये आपका निर्णय है, पर्सनल व्यू है। चीज़ों को आसानी से हासिल ना करें। चावल की खेती करेंगे तो हर चार महीने में खेती नहीं करना पड़ेगी, वैसी ही मेहनत करना पड़ेगी जितनी पहली बार की थी। और अगर सुपारी की खेती करते हैं, मेहनत तो लगेगी, लेकिन एक बार की मेहनत है, फिर ज़िंदगी भर मेहनत नहीं करना पड़ेगी।
आप सोचो अगर किसी किसान ने सौ एकड़ में सुपारी के और नारियल के पेड़ लगाए, कितने एकड़ में? सौ एकड़ में, उसे कितनी पीढ़ियाँ बैठ के खाएँगी? क्योंकि एक बार मेहनत तो बड़ी करना पड़ेगा, सौ एकड़ के पेड़ संभालना, कितने लोगों को लगाना पड़ेगा, उसमें क्या क्या चीज़ें कीड़ों से बचाना पड़ेगा, पेंट करके रखना पड़ता है उस पेड़ में। फिर जब पेड़ बड़ा हो जाता है तो डबल फ़ायदा दे करके जाता है, क्योंकि चीज़ें कठिनाई से मिली है ना, तो डबल फ़ायदा देती हैं। फिर वो उसी पेड़ के पेड़ में काली मिर्च और दूसरे जो लताएँ होती हैं उनके बीज डाल देता है आसपास, तो वो काली मिर्च की लता और मिलती है, डबल खेती करता है वो, डबल मसाले बहुत महँगे बिकते हैं। तो आप समझे चीज़ों को कठिनाई से हासिल करने का प्रयास करें। ये मतलब नहीं है कि चीज़ें सरल हो तो कठिनाई से हासिल करें। ये टेबल खिसकाना तो तीन लोग मिलकर घसीट रहे हैं उसको, ऐसे नहीं करना है। कठिन काम की ओर जाना है। सरल की ओर जाएँगे तो नाम छोटा रहेगा, कठिन की ओर जाएँगे तो नाम बड़ा रहेगा। गीदड़ और शेर में बहुत अंतर होता है, मेरी इस बात को अंदर तक उतारना। गीदड़ में और शेर में बहुत अंतर होता है। शेर शिकार करके अपना पेट भरता है और गीदड़ शिकार करके जो बच्चा मिलता है उसको खा करके पेट भरता है। गीदड़ जंगल में घूम रही गाय को देख करके डर के भाग जाता है और शेर हाथी से भी लड़ पड़ता है, क्योंकि उसको पता है कि चीज़ें आसानी से मिलेंगी तो मैं भी गीदड़ कहलाऊंगा। आसान चीज़ों के पास जाऊंगा तो नाम नहीं चलेगा, कठिन चीज़ों के पास जाऊंगा तब जाके मैं राजा बन पाऊंगा। आप भी कठिन की ओर जाएं। परिस्थितियां जब विपरीत रहें तब अच्छा खेल दिखाएं जिंदगी के साथ कि आज कठिन परिस्थिति है, आज खेल दिखाने का समय है, आज पीछे नहीं हटना है, आज ही तो खेल दिखाना है। अगर ऐसा कर पाए आप तो अच्छे खिलाड़ी, मंझे खिलाड़ी बन जाओगे। चीज़ों को हासिल करने के लिए अपना सब कुछ झोंक दें। मेरा मानना है कि एक दिन दुनिया की चर्चा आप नहीं करेंगे, दुनिया आपकी चर्चा करेगी कि कुछ दिन पहले तो कुछ नहीं था और आज इसके पास सब कुछ है। इसका चिंतन करें, इस बारे इस बात को अनुभव करें, जीवन में गहरे से उतारें। जो आसानी से मिलता है वो हमेशा तक नहीं रहता, जो हमेशा तक रहता है वो आसानी से नहीं मिलता। आप आसान काम की ओर जा रहे हैं, हमेशा तक चीज़ें आपके पास नहीं रहेंगी, ऐसा सोचना शेष अपन फिर और आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की। चलिए जंगल चलें।